नमस्कार दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण के अनुसार मनुष्य को अपने घर की कुछ चीज़ें कभी भूल के भी किसी को नहीं देनी चाहिए। इन चीज़ों के साथ ही घर से लक्ष्मी भी चली जाती है। हाँ, यह सत्य है कि हमें गरीबों को, लाचारों की मदद करनी चाहिए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि दान पुण्य करना सही है और हमें हमेशा अच्छे कर्म करने चाहिए क्योंकि उससे हमें अच्छा फल मिलता है। परंतु कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो भूल कर भी हमें दूसरों को नहीं देना चाहिए, क्योंकि अगर ये चीज़ें आप किसी को देते हैं तो आपके घर की सुख समृद्धि भी चली जाती है, क्योंकि इन्हीं चीज़ों के साथ आपके घर की शांति और सुख समृद्धि जुड़ी होती है। अगर ये चीज़ें आप दूसरों को दे देते हैं तो आपको दरिद्रता का सामना करना पड़ सकता है। जिस घर पर माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद होता है वहाँ धन और वैभव की कभी कमी नहीं होती, इसलिए हमें उन्हें कभी नाराज़ नहीं करना चाहिए। अगर आप भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी का आशीर्वाद और कृपा आप पर बने रह, रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा शेयर करना ना भूलें, ताकि आपको इसी तरह ज्ञान की बातें मिलती रहें। तो चलिए हम जानते हैं वे कौन सी चीज़ें हैं जिसका हमें भूल कर भी दान नहीं करना चाहिए। वो पहली वस्तु है आपके पत्नी के गहने। दोस्तों, स्त्रियों के आभूषण को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। सुंदर आभूषण से सुशोभित स्त्री माँ लक्ष्मी की प्रतिबिंब की तरह दिखाई देती है। इसलिए जब भी हम गहने खरीदते हैं तो सबसे पहले माँ लक्ष्मी के सामने रखकर उनकी पूजा करते हैं और उसके बाद ही उन्हें पहनते हैं। इसलिए अपनी पत्नी के गहने कभी किसी को उधार या दान में ना दें। खासकर सुहागन महिला इस बात का ध्यान रखे कि वे अपने मंगलसूत्र, पायल या बिछिया कभी किसी दूसरी महिला को इस्तेमाल के लिए ना दें। इससे उनके घर की बरकत और भाग्य भी उन गहनों के साथ चली जाती है। इसलिए अपने गहनों को दूसरों को इस्तेमाल के लिए ना दें। दूसरी चीज़ है झाड़ू। दोस्तों, झाड़ू सफाई के लिए इस्तेमाल होती है। हमारे घर में उसका इस्तेमाल बखूबी तरह से किया जाता है। यह हमारे घर से नकारात्मक ऊर्जा को दूर करता है। यह माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। इसलिए अपने घर के झाड़ू को कभी किसी को उधार या इस्तेमाल के लिए ना दें। यदि झाड़ू खराब हो गई है तो इसे किसी प्रवाहित जल में बहा दें, लेकिन उसे किसी को ना दे या कचरे में ना फेंके, क्योंकि आपके घर का झाड़ू अगर कोई दूसरा उपयोग करता है तो इसका असर आपके घर के सुख शांति पर पड़ता है। और दूसरी बात यह भी ख्याल रखें कि आप किसी के दूसरे के झाड़ू का इस्तेमाल ना करें, इससे उसके घर का नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में आ सकती है। तीसरी चीज़ दोस्तों, सूर्यास्त के बाद दूध, दही, चावल, आटा, नारियल, नमक जैसी सफ़ेद वस्तुओं का दान कभी नहीं करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इन सफ़ेद चीज़ों से बुरी नज़र बहुत जल्दी लग जाती है। ऐसी चीज़ों का दान सूर्यास्त के बाद करने से आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा की कमी हो सकती है। अगर देना ही है तो बाजार से खरीद के दे सकते हैं, परंतु अपने रसोई घर से उठाकर कभी भी ना दे। चौथी चीज़ है, कभी किसी व्यक्ति को किसी त्यौहार या एकादशी के दिन अपनी तिजोरी से पैसा निकाल कर ना दे, इससे आपको हानि पहुंच सकती है। पांचवी चीज़ है, आपके घर के रसोई घर का चकला, बेलन तथा तवा, इन चीज़ों को कभी किसी को इस्तेमाल के लिए या उधार में ना दे। इससे माँ लक्ष्मी बहुत दुखी होती है, जिससे आपको धन की हानि पहुंच सकती है। तो दोस्तों, ये थी वे पांच चीज़ें जिनका हमें कभी किसी को भूल कर भी दान या उधार में नहीं देना चाहिए। अगर वीडियो अच्छी
लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।